Hi friends, welcome to Gyan Ka Adda YouTube channel. दोस्तों स्वागत है आपके अपने इस यूट्यूब चैनल Gyan Ka ADDA पर। राजस्थान में आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या कोई भी एग्जाम आप देने जा रहे हैं, तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप बहुत बड़ी गलती कर रखी है आपने, क्योंकि इस यूट्यूब चैनल पर Rajasthan GK का हर एक टॉपिक रेगुलर पढ़ाया जाता है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो हैं, इम्पोर्टेंट मॉडल पेपर क्वेश्चन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल, फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पर आपको मिलेंगे। रेगुलर ये क्लासेज आप अटेंड कर सकते हैं। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करने वाले हैं, राजस्थान पुलिस हो, ग्राम सेवक, पटवारी, आरएएस, reet, कोई भी एग्जाम हो, मैं चैलेंज कर रहा हूं, मैं आपसे वादा कर रहा हूं, आप नियमित रूप से हमारे साथ बने रहिए। Rajasthan GK में आपके पूरे में से पूरे नंबर आएंगे। दोस्तों आज की हम बात करेंगे Rajasthan GK में अलवर जिले के बारे में। अलवर जिले के बारे में मैं आपको पूरी डिटेल से पढ़ाऊंगा, यहाँ पे पूरी डिटेल से आपको बताऊंगा। देखो, पढ़ने से पहले कुछ चीजें हम देखते हैं कि अलवर की जो प्रमुख तहसीलें हैं उनके बारे में कुछ डिस्कस कर लेते हैं। अलवर में प्रमुख सोलह तहसीलें हैं और वन बाई इनकी बात करें हम एक एक के नाम से देखें या डायग्राम से देखें, नक्शे में देखें, मैप में देखें। नीमराना, बहरोड, मुंडावर, बानसूर, थाना थानागाजी, ये अलवर हेडक्वार्टर, मालाखेड़ा, राजगढ़, रेणी, रामगढ़, गोविंदगढ़, लक्ष्मणगढ़, कोट कासिम, तिजारा और किशनगढ़ बास, ये अलवर जिले की प्रमुख तहसीलें हैं। और पंचायत समिति की यदि बात की जाए तो अलवर जिले में चौदह पंचायत समितियां हैं। और दोस्तों अलवर जो है ये जयपुर संभाग में आता है। कौन से संभाग में आता है अलवर? अलवर जयपुर संभाग में आता है। अलवर राज्य की स्थापना कछवाहा वंश के राजा राव प्रताप सिंह ने की थी। अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो आप राइट आंसर क्या देंगे कि किसने स्थापना की अलवर राज्य की? अलवर राज्य की स्थापना कछवाहा वंश के राजा थे राव प्रताप सिंह, इन्होंने अलवर जिले की स्थापना की। और एकीकरण के समय राजस्थान के कुल तीन ठिकाने थे, जिनमें से एक नीमराना जो कि अलवर था, और एकीकरण के समय मत्स्य संघ में चार रियासतें और एक ठिकाना था, और यह दिल्ली के निकट होने के कारण राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में आता है। अलवर किस में आता है? एनसीआर में, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं? राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र। और इसी का रीजन है कि अलवर में प्रॉपर्टी और इंफ्रास्ट्रक्चर में इतना ज़्यादा विकास हुआ है कि यहाँ की जो ज़मीनें हैं इनके रेट आसमान को छूते हैं।
एनसीआर में आता है। अलवर का कुछ या क्या बहुत ज़्यादा पार्ट, अलवर का बहुत ज़्यादा भाग एनसीआर में आता है और यह राजस्थान के सिंह द्वार के नाम से भी प्रसिद्ध है और तथा इसे पूरी राजस्थान का कश्मीर भी कहा जाता है। अब यदि हम बात करें वन बाई वन अलवर जिले की, मेवात की। मेवात उत्तरी अलवर को क्या कहते हैं? मेवात कहते हैं। उत्तरी जो अलवर का जो भाग है जो भौगोलिक रूप से मेवात कहलाता है। कुरु, कुरु जो है दोस्तों ये अलवर का कुछ हिस्सा है जो कुरु के नाम से जाना जाता है। राठ, अलवर व भरतपुर का वो क्षेत्र जो हरियाणा से लगता है क्या कहलाता है? राठ कहते हैं। अलवर और भरतपुर का कुछ क्षेत्र जो हरियाणा की सीमा से टच करता है, हरियाणा की सीमा से लगता है, उसे क्या कहते हैं? राठ कहते हैं। अलवर और भरतपुर जिलों का क्षेत्र मेव जाति की बहुलता के कारण मेवात के नाम से जाना जाता है। अतः यहाँ की जो बोली है उसे क्या कहते हैं? मेवाती बोली कहते हैं। मेवाती बोली कौन सी है? अलवर और भरतपुर जिलों को छूती हुई या अलवर और भरतपुर जिलों का क्षेत्र मेव जाति बहुलता के कारण मेवाती भाषा यहाँ पर बोली जाती है। और दोस्तों लैंग्वेज से संबंधित भाषा का एक पूरा टॉपिक आपको playlist में मिल जाएगा, वहां से आप राजस्थान की प्रमुख बोली और भाषाओं के बारे में बहुत आसानी से आप पढ़ सकते हैं। अलवर रियासत का संबंध महात्मा गांधी की हत्या से जुड़ा हुआ है, क्योंकि अलवर रियासत ने प्रथम स्वतंत्रता दिवस नहीं मनाया था। नीमूचाना, नीमूचाना जो घटना है ये अलवर की बहुत फेमस घटना घटित हुई थी। कब घटित हुई? 1924 में। अलवर के महाराजा जयसिंह ने लगान की दरों में वृद्धि कर दी और इसके विरोध में अलवर के किसानों ने आंदोलन किया। 14 मई 1925 को नीमूचाना गांव में इकट्ठे हो गए, एकत्रित हो गए, जो कि राजस्थान का जलियांवाला हत्या, जलियांवाला हत्याकांड कहलाता है। डीकर, डीकर जो है दोस्तों ये आदि मानव के बनाए हुए शैल चित्र यहाँ पर मिलते हैं, उनको कहते हैं डीकर। सावी नदी, सावी नदी राजस्थान में आंतरिक प्रवाह वाली नदी है और सावी का उद्गम जयपुर जिले में सेवर की पहाड़ियों से होता है। कहाँ से होता है? जयपुर जिले के सेवर की पहाड़ियों से सावी नदी का उद्गम होता है और यह नदी जो है ये उत्तर पूर्व की ओर बहकर अलवर जिले में बहती है और हरियाणा के गुड़गांव जिले नजब, नजफगढ़ के समीप पटौदी, पटौदी में जाकर ये समाप्त हो जाती है।
और ये नदी अलवर जिले की सबसे लंबी नदी है। अलवर जिले की सबसे लंबी नदी है ये रूपारेल नदी। रूपारेल जो नदी है दोस्तों, यह नदी अलवर जिले के थानागाजी से निकलती हुई भरतपुर में समाप्त हो जाती है। और बात करें हम कि रूपारेला नदी जो है ये भरतपुर की जीवन रेखा के नाम से भी जानी जाती है। सिलीसेढ़, सिलीसेढ़ अलवर जिले की प्रमुख झील है। सिलीसेढ़ झील अलवर की प्रसिद्ध झील है और इसका निर्माण की बात करें तो इसका निर्माण करवाया था महाराजा विनय सिंह ने करवाया और इसके किनारे पर पैलेस का निर्माण किया गया जो अपनी रानी शीला के लिए इन्होंने इसका निर्माण करवाया। बालादुर्ग, बालादुर्ग जो है ये अलवर का दुर्ग ऐतिहासिक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है और यह अलवर की सबसे पुरानी इमारत है और अब यह पुलिस का वायरलेस सेंटर है, वायरलेस केंद्र बना रखा है इसको। भानगढ़ जो कि खंडरों के नगर के नाम से प्रसिद्ध है। कंकनबाड़ी किला, औरंगजेब ने अपने भाई द्वारा दारा शिकोह को यहाँ कैद करके रखा था। मुसी महारानी की छतरी, विनय सिंह द्वारा निर्मित अस्सी खंभों की छतरियां हैं। भर्तरी, भर्तरी यहाँ पर उज्जैन के राजा व योगी भर्तरी की समाधि है, जहां पर प्रतिवर्ष भाद्रपद शुक्ल अष्टमी को भर्तरी का मेला लगता है। पांडुपोल, पांडुपोल ऐसा माना जाता है कि अज्ञातवास के समय में पांडुओं को कौरवों की सेना ने आकर यहाँ पर घेर लिया तो महाबली भीम ने पहाड़ में गदा से रास्ता निकाला, तभी से यह स्थान पांडुपोल के नाम से प्रसिद्ध हुआ। और यहाँ हनुमान जी का विशाल मंदिर है। पांडुपोल में हनुमान जी का विशाल मंदिर स्थित है। नारायणी माता का मंदिर जो कि नाइयों की कुल देवी है, ये भी कहाँ पे है? अलवर जिले में है। सरिस्का अभ्यारण्य, सरिस्का अभ्यारण्य दोस्तों 1955 में इसकी स्थापना की गई और इसका दूसरा टाइगर प्रोजेक्ट स्थापित किया गया सरिस्का अभ्यारण्य में। सरिस्का ए अभ्यारण्य यह क्षेत्रफल की दृष्टि से राजस्थान का सबसे छोटा अभ्यारण्य है और इसका क्षेत्रफल है 3.01 किलोमीटर। अली बख्शी ख्याल, इस ख्याल का मूल क्षेत्र अलवर का क्षेत्र आता है और इस ख्याल के जो जनक हैं वो हैं अली बख्श। अली बख्श को अलवर का रसखान कहते हैं, जो कि टप्पाली ख्याल अलवर क्षेत्र के लिए लोकप्रिय है। विजय विलास कहाँ पे है? अलवर में है। सरिस्का पैलेस सरिस्का अलवर में। सिटी पैलेस भी अलवर में है। विजय मंदिर पैलेस अलवर में। शीला देवी का महल कहाँ पे है? अलवर में। उसके साथ में दोस्तों राजस्थान में मध्य व भारत औद्योगिक जो इकाइयां हैं, यानी कि इंडस्ट्रीज जो हैं, फैक्ट्रियां जो हैं, ये अलवर जिला सबसे प्रथम स्थान में आता है। भिवाड़ी जो कि नोटों की स्याही बनाने का कारखाना भिवाड़ी में है।
टपुकड़ा यहाँ एकीकृत औद्योगिक पार्क है। कागची पोटरी डलकट वर्क अलवर की प्रसिद्ध है। कागची टेरिकोटा अलवर की प्रसिद्ध है और अलवर जिला तंबाकू उत्पादन में प्रथम स्थान पर आता है। किसमें? तंबाकू उत्पादन में अलवर जिला फर्स्ट स्थान पर आता है, प्रथम स्थान पर आता है। हौजरी कॉम्प्लेक्स जो कि भिवाड़ी अलवर में स्थित है। निर्यात एवं संवर्धन और औद्योगिक पार्क नीमराना अलवर में है और ये इसका सहयोग भारत सरकार और कोरियाई पार्क नीमराना अलवर के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। जापानी पार्क, जापानी पार्क कहाँ है? खुसखेड़ा जो कि अलवर जिले में स्थित है। यहाँ पर जापानी पार्क की स्थापना की गई है जो कि औद्योगिक पार्क है, इंडस्ट्रियल पार्क है। इंटेलैंड कैंटर डिपो आईसीडी भिवाड़ी में है जो कि शुष्क बंदरगाह के नाम से जाना जाता है। Automobile industries Honda CL Khushkhera Alwar में है। हीरो कार्स नीमराना अलवर में है और सेंट गोबेन भिवाड़ी अलवर कांच उद्योग के लिए फेमस है। भिवाड़ी जो है ये अलवर में इंडस्ट्रीज के मामले में बहुत आगे है क्योंकि एनसीआर से टच है, उसके साथ में हरियाणा का धारूहेड़ा से टच करता हुआ लगता है और यहाँ पर इतनी ज़्यादा इंडस्ट्रीज हैं और पूरा कॉमर्शियल इलाका है। तो दोस्तों ये था अलवर ज़िले के बारे में अलवर जिला दर्शन की क्लास में। आपने आज अलवर के बारे में कुछ जो इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में पढ़ा। आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें, अपने दोस्तों को भी रेफर करें और उनको भी आप शेयर करें। रेगुलर हमारे चैनल पर आप बने रहिए। आपको यदि किसी भी एग्जाम का कोई भी स्टडी मटेरियल चाहिए आप हमें कमेंट करें, हम आपको उपलब्ध करवाएंगे। Thank you so much, all the best.